नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Redmi Note 10 है या फिर 9 Pro है या Redmi का कोई भी फ़ोन है, आप wifi qr code का कैसे यूज कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके फ़ोन में कोई वाईफाई कनेक्टेड है, ओके, तो इस वाईफाई को आप दूसरे फ़ोन में कैसे चला सकते हैं या दूसरे डिवाइस में कैसे चला सकते हैं, या फिर दूसरे डिवाइस में वाईफाई कनेक्टेड है और आपको पासवर्ड नहीं मालूम है दोनों ही केस में, तो दूसरे डिवाइस का वाईफाई आप अपने मोबाइल में कैसे चला सकते हैं। यानी कि wifi QR code scanner का आप इस्तेमाल करके वाईफाई कैसे कनेक्ट कर सकते हैं बिना किसी पासवर्ड के, और अपना वाईफाई कैसे शेयर कर सकते हैं, या फिर अपना हॉटस्पॉट qr code या दूसरे का हॉटस्पॉट qr code. यानी कि इसमें पासवर्ड का कोई रोल नहीं है, सिर्फ qr code से हॉटस्पॉट, वाईफाई, राउटर आप शेयर कर सकते हैं या फिर कनेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा वाईफाई से। तो देखिए, यहाँ पे सेटिंग पे चला जाता हूँ और सेटिंग पे जाने के बाद वाईफाई पे चला जाऊँगा। वाईफाई पे जाके सबसे पहले एक वाईफाई मैं कनेक्ट कर लेता हूँ, है ना। तो ये वाईफाई है जो कि मैंने कनेक्ट कर लिया। अब सपोज करो कि ये फ़ोन है किसी और का है या मेरा ही है, इसमें वाईफाई कनेक्टेड है बट पासवर्ड नहीं मालूम है मुझे। अब इस वाईफाई को मुझे इस वाले फ़ोन में चलाना है, कौन सा ब्रांड का फ़ोन है कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इस वाले फ़ोन में क्या करोगे कि ऐसे स्क्रॉल करके वाईफाई पे ऐसे होल्ड करके रखोगे तो चले जाओगे वाईफाई वाली सेटिंग पे। अब वाईफाई वाले सेटिंग पे जाओगे तो स्कैनर, जैसे कि आपके मोबाइल में यहाँ पे स्कैनर है, इस मोबाइल में यहाँ पे है, या तो नीचे होगा या ऊपर होगा। स्कैनर को आपको ओपन कर लेना है दूसरे वाले फ़ोन में, और अपने अगर इस मोबाइल से करना है तो इस मोबाइल में जो वाईफाई कनेक्टेड है उस पर आप ऐसे करोगे क्लिक, आप देख सकते हो एक बार वापस से इस वाईफाई पे, मतलब आप यहाँ पे करोगे ना तो इसकी सेटिंग आ जाती है, लेकिन जब आप इस पे नेम पे क्लिक करते हो तो कोड आ गया ना। अब इस कोड को हम स्कैन करेंगे। आप देख सकते हो कि मैंने कोड जैसे ही स्कैन किया, ये पासवर्ड नहीं मांग रहा है, गलती से टाइप हो गया था मुझसे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये वाईफाई जो है वो कनेक्ट हो गया। अब इसी तरह से अगर मान के चलो कि आपको किसी और फ़ोन में, अब इसमें तो वाईफाई कनेक्टेड है, अगर आपको अपने फ़ोन को कनेक्ट करना है किसी और के वाईफाई से तो उसके वाईफाई पे टाइप करोगे जो कनेक्टेड है, तो या तो qr code आ जाएगा या फिर qr code का कहीं ऑप्शन आएगा। तो उसका qr code निकालना है और अपने qr code scanner को ओपन कर लेना है, और इसके बाद आपको अपने फ़ोन से ऐसे वो करना है, स्कैन करोगे तो ये वाला वाईफाई इसमें कनेक्ट हो जाएगा। अब सिमिलर चीज़ आप हॉटस्पॉट के लिए भी कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे हॉटस्पॉट है तो यहाँ पे मैं कनेक्शन एंड शेयरिंग पे चला जाता हूँ, हॉटस्पॉट पे चला जाता हूँ, और इसमें आप जाओगे तो यहाँ पे सेटअप हॉटस्पॉट है और यहाँ पे जैसे कि मैं इस मोबाइल हॉटस्पॉट मैंने ऑन कर दिया, ठीक है, हॉटस्पॉट मैंने ऑन कर रखा है। अब जो ये हॉटस्पॉट है इसका एक क्यूआर कोड होता है। अब सपोज करो कि मुझे अपने वाईफाई से, इसी के वाईफाई से, क्योंकि मैं wifi qr code इसके रिगार्ड्स बात कर रहा हूँ, तो मैं इसके हॉटस्पॉट पे चला जाऊँगा। ये देखो, ये मोबाइल के गया सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद नेटवर्क एंड इंटरनेट में गया और यहाँ पे हॉटस्पॉट पे गया और यह हॉटस्पॉट वाईफाई हॉटस्पॉट है, इसको ऑन किया और जैसे ही ऑन करूँगा इसके सामने क्यूआर कोड आएगा और इस क्यूआर कोड को अगर कनेक्ट करना है तब भी मैं वाईफाई का स्कैनर अपना ऑन करूँगा और ऑन करने के बाद ये देखो, ये हॉटस्पॉट कनेक्ट हो गया बिना किसी पासवर्ड के। इसी तरह से आप अपना हॉटस्पॉट भी शेयर कर सकते हो। अब इसी तरह से अगर आप आपके हॉटस्पॉट का क्यूआर कोड आपको शेयर करना है, किसी और डिवाइस से कनेक्ट करना है, तो सिमिलरली आप अपने कनेक्शन एंड शेयरिंग में जाओगे और इसके बाद सॉरी आपको यहाँ पे हॉटस्पॉट का ऑप्शन मिलता है, पोर्टेबल हॉटस्पॉट का ऑप्शन पे आप जाओगे और इसके बाद आपको यहाँ पे हॉटस्पॉट ऑन करना है, सिर्फ आपको शेयर क्यूआर कोड का ऑप्शन मिल जाता है। और शेयर क्यूआर कोड का ऑप्शन अगर नहीं आ रहा है तो आप सेटअप पे जाओगे और कोई पासवर्ड जब सेट कर लोगे ना, ये B P A two personal security करके, और ऐसे चेकमार्क करके फिर ऑन करोगे तो आपका क्यूआर कोड आ जाएगा। अब अपने क्यूआर कोड को आप जैसे वाईफाई का क्यूआर कोड आपने शेयर किया था वैसे ही आपको अपना ये वाला क्यूआर कोड किसी और डिवाइस से शेयर कर देना है। अब दूसरे वाले से कनेक्ट करना है तो दूसरे वाले के वाईफाई में जाना है और आपको उसके वाईफाई में जा करके और स्कैनर पे जाना है और उससे स्कैन कर देना है सिंपली। आपको यहाँ पे कोई भी पासवर्ड का रोल नहीं है, पासवर्ड की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो जैसे ही आप करोगे आपका ये यहाँ पे स्कैन होकर के कनेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं डिटेक्ट होकर के कनेक्ट हो चुका है। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।